Hello everyone, welcome to Online Study Point. So first of all आप सभी को नए साल की हार्दिक शुभकामनाएं। आप सभी का नया साल मंगलमय हो। और मैं आप लोगों को पहले ही बता दूं कि आज का वीडियो थोड़ा लंबा होने वाला है क्योंकि चैनल से रिलेटेड कुछ अनाउंसमेंट भी करनी है। तो आज है एक जनवरी, एक जनवरी 2020 और एक जनवरी से करंट अफेयर के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में कवर करेंगे और सभी क्वेश्चन से रिलेटेड एक्स्ट्रा फैक्ट भी जानेंगे। सारे ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो अंत तक ज़रूर देखिएगा और आप इस वीडियो की पीडीएफ टेलीग्राम से भी प्राप्त कर सकते हैं। साथ ही स्पेशल वीडियोस के लिए Online Study Point 2.0 इसे भी सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। हाल ही में किसे सीआरपीएफ प्रमुख का अतिरिक्त प्रभार दिया गया है? और यह दिया गया है एसएस देसवाल को, क्योंकि आप सभी जानते हैं जो एसएस देसवाल हैं यह तो है आईटीबीपी के महानिदेशक और इन्हें अब एडिशनल चार्ज दिया गया है सीआरपीएफ का। तो यहाँ से दो संगठन इंपॉर्टेंट है, एक तो आईटीबीपी, दूसरा सीआरपीएफ। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं सीआरपीएफ के बारे में, यानी कि सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स। इसकी स्थापना कब हुई थी? 27 जुलाई उन्नीस सौ उनतालीस को। और अभी हाल ही में यानी कि 27 जुलाई 2019 को सीआरपीएफ ने अपना इक्यासीवां स्थापना दिवस मनाया था। इसका हेडक्वार्टर कहाँ स्थित है? तो इसका हेडक्वार्टर स्थित है नई दिल्ली में। और इसका मोटो क्या है? तो इसका मोटो है सर्विस एंड लॉयल्टी, यानी कि सेवा और निष्ठा, यह है इसका मोटो। अब यदि बात की जाए आईटीबीपी की, क्योंकि एसएस देसवाल यह आईटीबीपी के ही महानिदेशक हैं, तो इसका फुल फॉर्म होता है इंडो तिब्बतन बॉर्डर पुलिस। इसकी स्थापना कब हुई थी? 24 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ को। और अभी हाल ही में यानी कि 24 अक्टूबर को ही जो आईटीबीपी है इसने अपना अंठावनवां स्थापना दिवस मनाया है। और इसका भी हेडक्वार्टर कहाँ स्थित है? नई दिल्ली में। और आईटीबीपी अभी चर्चे में रहा है। क्यों चर्चे में रहा है? क्योंकि जो आईटीबीपी है इसने अभी हाल ही में मैट्रोमोनियल पोर्टल शुरू किया है। और क्यों शुरू किया है तो इसके बारे में मैंने आप लोग बताया भी था। आईटीबीपी के कई ऐसे कर्मचारी हैं, यानी कि मेल और फीमेल दोनों ही मोस्टली है जो अविवाहित है, और इन्हीं के लिए यह अनोखी पहल शुरू की गई है, तो ये आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने खेलो इंडिया युवा खेलों की मशाल रैली की शुरुआत की है? तो इस मशाल रैली की शुरुआत की गई है सर्वानंद सोनोवाल के द्वारा। सर्वानंद सोनोवाल जो कि असम के प्रेजेंट टाइम के मुख्यमंत्री हैं, क्योंकि जो खेलो इंडिया यूथ गेम्स है इसका जो तीसरा संस्करण है यह असम के गुवाहाटी में ही आयोजित किया जाएगा। और कुछ दिन पहले मैंने आप लोग बताया था असम के गुवाहाटी से ही खेलो इंडिया यूथ गेम्स का जो लोगो है यानी कि तीसरे संस्करण का लोगो लॉन्च किया गया था और इसे भी लॉन्च किया गया था सर्वानंद सोनोवाल के द्वारा। अच्छा, यह तो है तीसरा संस्करण, इसका पहला संस्करण कहाँ हुआ था? दिल्ली में।
दूसरा संस्करण हुआ था मुंबई में और अब तीसरा संस्करण होने जा रहा है गुवाहाटी में। आपको ये भी मालूम होना चाहिए कि हमारे खेल मंत्री कौन है, तो इनका नाम है किरण रिजिजू जी और इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी क्या है? अरुणाचल वेस्ट। हम बात कर रहे हैं असम की, तो मुख्यमंत्री तो आप सभी जानते हैं सर्वानंद सोनोवाल है। गवर्नर का नाम क्या है? जगदीश मुखी। और यदि आप करंट से रिलेट करेंगे तो मैंने आप लोग बताया भी था कि एनआरसी लागू करने वाला भारत का पहला राज्य असम बना है। एनआरसी और जीएसटी ये दोनों ही सबसे पहले असम में ही लागू किया गया था। और काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान जो कि एक सींग वाले गेंडे के लिए फेमस है, तो यह भी स्थित है असम में ही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनरल बिपिन रावत के सेवानिवृत्त होने के बाद यानी कि रिटायर होने के बाद निम्नलिखित में से किसे अगला सेना प्रमुख नियुक्त किया गया है? तो अब नए सेना प्रमुख होंगे एम एम नरवने यानी कि मनोज मुकुंद नरवने, और ये स्थान लेंगे बिपिन रावत का। हम बात कर रहे हैं इंडियन आर्मी की, तो इसकी स्थापना कब हुई थी? 1 अप्रैल अठारह सौ पंचानवे को, और इसका हेडक्वार्टर कहाँ स्थित है? नई दिल्ली में। अच्छा, इंडियन आर्मी डे यह मनाया कब जाता है? यह मनाया जाता है 15 जनवरी को, और इसका मोटो क्या है? सर्विस बिफोर सेल्फ यानी कि स्वयं से पहले सेवा। मोटो आप ज़रूर याद रखिएगा, कई बार एग्जाम का पार्ट बनता है। और हम बात कर रहे हैं जनरल बिपिन रावत की, जो कि 31 दिसंबर को रिटायर हो चुके हैं, यानी कि कल ही। और रिटायर होने के साथ ही जो बिपिन रावत है, इन्हें देश का पहला सीडीएस भी बनाया गया है, यानी कि चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ। यह देश के पहले सीडीएस बने हैं, इसलिए इनका नाम मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, तो ये आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र सरकार द्वारा हाल ही में जारी वन स्थिति रिपोर्ट 2019 के अनुसार किस राज्य में सबसे अधिक वन आच्छादित क्षेत्र बढ़ रहा है? तो यह बढ़ रहा है कर्नाटक में। कर्नाटक में लगभग 1025 वर्ग किलोमीटर तक वन आच्छादित क्षेत्र है। इसी क्रम में दूसरे स्थान पर है आंध्र प्रदेश और तीसरे स्थान पर है केरल। ध्यान दीजिएगा, यदि क्षेत्रफल के हिसाब से देखा जाए तो मध्य प्रदेश भारत का सबसे बड़ा वन क्षेत्र है, लेकिन यहाँ पर हम बात कर रहे हैं वन स्थिति रिपोर्ट 2019 के अनुसार, तो यह है कर्नाटक। बात की जाए यदि कर्नाटक की, तो यहाँ की राजधानी क्या है? बैंगलोर। और बैंगलोर में ही हेडक्वार्टर है इसरो का और इन्फोसिस का, जो कि आईटी कंपनी है और इस साल चर्चे में रही है। मुख्यमंत्री कौन है? तो ये भी इसी साल बनाए गए हैं, इनका नाम है बी एस येदियुरप्पा और गवर्नर का नाम है वजुभाई बाला। अच्छा, कर्नाटक उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो इनका नाम है अभय श्रीनिवास ओका। और यदि आप करंट से रिलेट करेंगे तो अभी हाल ही में इंडिया इनोवेशन इंडेक्स जारी किया गया था और इंडिया इनोवेशन इंडेक्स में जो कर्नाटक है यह टॉप पर रहा था और सरल इंडेक्स भी जारी किया गया था जिसमें कर्नाटक ही टॉप पर रहा था।
अब मैं आप लोगों को Online Study Point की मास्टर ईयरली पीडीएफ के बारे में बता दूं। सबसे पहले तो बात यह है कि यह पीडीएफ फुल डिटेलिंग और एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ कवर कराई गई है और इस पीडीएफ में वन ईयर का कंप्लीट पैकेज मिल रहा है आप लोगों को और सारा ही कंटेंट आप लोगों को टॉपिक वाइज कवर कराया गया है। जैसे कि सबसे पहले इंपॉर्टेंट डेज एंड थीम्स, तो इसमें 1 जनवरी 2019 से लेकर के 31 दिसंबर 2019 तक जितने भी इंपॉर्टेंट डेज और थीम्स रहे सब कुछ कवर कराया गया है। अब सेकंड टॉपिक है अपॉइंटमेंट्स, तो अपॉइंटमेंट्स को भी कई पार्टों में डिवाइड किया गया है, जैसे कि नेशनल अपॉइंटमेंट्स। इसके बाद जो सेक्रेटरी नियुक्त हुए हैं अलग-अलग संस्थाओं में, इनकी नियुक्तियाँ। फिर जो चीफ जस्टिस नियुक्त हुए हैं अलग-अलग हाई कोर्ट्स में, उनकी नियुक्तियाँ। फिर जो राज्यपाल बदले गए हैं और कई राज्यपाल नए भी बने हैं, उनके बारे में बताया गया है। हाई कमीशन और एम्बेसडर जो कि अदर कंट्रीज़ में नियुक्त हुए हैं, इन्हें भी अलग से कवर कराया गया है। ये जो इंटरनेशनल अपॉइंटमेंट्स वाला टॉपिक है, इसमें जो किसी देश में नए राष्ट्रपति या प्रधानमंत्री बने हैं या भारत के ऐसे कोई भी व्यक्ति जो किसी अंतर्राष्ट्रीय संगठन में नियुक्त हुए हैं, इन्हें इस टॉपिक में कवर कराया गया है। फिर नेक्स्ट टॉपिक है स्पोर्ट्स। तो देखिए इसमें स्पोर्ट्स में जो भी अवार्ड दिए गए हैं, स्पोर्ट्स के जो भी इवेंट रहे हैं और जो भी एथलीट इस साल चर्चे में रहे इन्हें कवर कराया गया है। ग्रैंड प्रिक्स का भी टॉपिक अलग से रखा गया है। इसके बाद आप सभी जानते हैं ब्यूटी कंपटीशन भी चर्चे में रहा है। जितनी भी ब्यूटी कंपटीशन हुई हैं, मेल की फीमेल की, दोनों को ही अलग से कवर कराया गया है। और फिल्म अवार्ड जैसे कि आईफा, फिल्म फेयर और नेशनल फिल्म अवार्ड, इन्हें भी अलग से कवर कराया गया है। इसके बाद जो अवार्ड बच जाते हैं जैसे कि व्यास सम्मान, ज्ञानपीठ, जितने भी अवार्ड रह जाते हैं इन्हें अदर अवार्ड्स में कवर कराया गया है। इसके बाद जितनी भी रैंकिंग और इंडेक्स रही है 2019 में, ओवरऑल सब कुछ कवर कराया गया है। जितने भी इवेंट रहे हैं कुछ भी नहीं छूटा है इसमें। इसके बाद जैसे कि आप लोगों की डिमांड भी आ रही थी, जो भी राज्यों में जो भी फेस्टिवल सेलिब्रेट किए गए हैं इस साल उन्हें कवर कराया गया है। जो भी एक्सरसाइज रही हैं इस साल, जितने भी नए ब्रांड के ब्रांड एम्बेसडर बनाए गए हैं, बुक्स लॉन्च हुई हैं, प्रोडक्ट्स को जीआई टैग मिला है और आईआईटी इस साल काफ़ी चर्चे में रहा है। और सबसे इम्पॉर्टेंट टॉपिक है भारत में पहली बार, मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक है, यह अलग से कवर कराया गया है। साथ ही किसी भी मंत्रालय के द्वारा जो ऐप्स और पोर्टल लॉन्च किए गए हैं इन्हें कवर कराया गया है। जो भी ऑबिचरी हुई है, स्टेट की जो स्कीम रही अलग से, केंद्र की स्कीम अलग से, साइंस एंड टेक्नोलॉजी का पार्ट अलग से रखा गया है। साथ ही जो भी व्यक्ति इस साल चर्चे में रहे हैं उन्हें कवर कराया गया है। और इस पीडीएफ के माध्यम से आप लोगों का मोर देन 95% Current affairs 2019 का कवर हो जाता है। इसके बाद भी यदि कुछ बच रहा है तो इसे कवर कराया गया है अदर Current affairs के क्वेश्चन में एमसीक्यू फॉर्म में डिटेलिंग के साथ।
और इसके पहले जो पीडीएफ लॉन्च हुई थी 28 स्टेट और इसके फैक्ट वाली, तो इस पीडीएफ को लेने के लिए मैंने आप लोगों को बिल्कुल भी फोर्स नहीं किया था, लेकिन इस पीडीएफ के बारे में आप लोगों को ज़रूर कहूँगी, यदि आप लोगों ने यह पीडीएफ नहीं ली तो आप लोगों ने कुछ नहीं लिया। तो इस पीडीएफ का रेट मैं आप लोग बता दूँ, इसका रेट है फोर्टी नाइन रुपीज़। यदि ये पीडीएफ आप लोगों को कॉस्टली लगती है तो आप लोग पाँच लोग मिलके कंट्रीब्यूट करके दस दस रुपये कंट्रीब्यूट करके इस पीडीएफ को परचेस कर सकते हैं, क्योंकि इसमें सारा ही मटेरियल कवर कराया गया है। और इस पीडीएफ को आप बिल्कुल मिस मत कीजिए। फिर हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, dream of a billion India and the Olympic Games, इस पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो यह क्वेश्चन मैंने रिवीजन के लिए रखा है और इसके लेखक है नलिन मेहता और बोरिया मजुमदार। ओलंपिक से रिलेटेड जो भी इशूज़ है, ओलंपिक की जो भी स्टोरी रही और जो नेक्स्ट ओलंपिक होने वाला है, कहाँ होने वाला है? टोक्यो में। कब होने वाला है? 2020 में। तो इसके लिए खिलाड़ियों को कौन सी स्ट्रैटेजी अपनानी चाहिए, सब कुछ कवर कराया गया है इस किताब में, तो ये आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ल्ड इकोनॉमिक लीग टेबल 2020 के रिपोर्ट के अनुसार भारत 5 ट्रिलियन अर्थव्यवस्था का लक्ष्य कब तक प्राप्त करेगा? तो पहले तो यह टारगेट था 2024 तक कि 2024 तक भारत 5 ट्रिलियन की अर्थव्यवस्था को टच कर लेगा, लेकिन अब इसकी रिपोर्ट के अनुसार भारत इस टारगेट को 2026 तक अचीव करेगा। और यह जो रिपोर्ट है वर्ल्ड इकोनॉमिक लीग टेबल, इसके अनुसार वर्ष 2026 तक जो भारत है यह जर्मनी को पीछे छोड़ते हुए विश्व की चौथी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था वाला देश बन जाएगा। तो ये भी आप याद रखिएगा। तो इसका राइट आंसर क्या है? इसका राइट आंसर है 2026। तो ये भी आप याद रखिएगा। हाल ही में महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री पद की शपथ किसने ली है? तो यह ली है अजीत पवार ने। और इनका यह चौथा शपथ था, यानी कि इसके पहले यदि हम देखें तो इनका जो कार्यकाल था यह मात्र तीन दिनों तक रहा था और इन्होंने चौथी बार शपथ ग्रहण समारोह में हिस्सा लिया है। अजीत पवार बन गए हैं महाराष्ट्र के नए उप मुख्यमंत्री। तो मुख्यमंत्री कौन है? इनका नाम है उद्धव ठाकरे। राज्यपाल कौन है? भगत सिंह कोश्यारी। और महाराष्ट्र उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो इनका नाम है प्रदीप नंदराजोग। हम बात कर रहे हैं महाराष्ट्र की, तो यहाँ की राजधानी क्या है? मुंबई। और मुंबई इस साल दो रैंकिंग में टॉप पर रहा है। एक तो है टैप वाटर रैंकिंग और दूसरा है जस्टिस इंडिया रिपोर्ट, यानी कि न्याय देने के मामले में जो महाराष्ट्र है यह टॉप पर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में धानु यात्रा महोत्सव का शुभारंभ कहाँ किया गया? तो इसका शुभारंभ किया गया ओडिशा में। जो धानु यात्रा महोत्सव है इसे विश्व का सबसे बड़ा खुला थिएटर माना जाता है और यह भगवान कृष्ण और उनके मामा कंस की पौराणिक कथाओं पर आधारित है। महोत्सव का नाम क्या है? धानु यात्रा। और इसी का शुभारंभ हुआ है ओडिशा में। बात की जाए यदि ओडिशा की तो राजधानी क्या है? भुवनेश्वर। और भुवनेश्वर में ही स्थित है कलिंगा स्टेडियम।
यहाँ के मुख्यमंत्री कौन है? तो इनका नाम है नवीन पटनायक। गवर्नर का नाम है गणेशी लाल। और ओडिशा उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो इनका नाम है कल्पेश सत्येंद्र झावेरी। लोकसभा सीटों की संख्या है 21, राज्यसभा सीटों की संख्या है 10, जबकि विधानसभा सीटें कितनी आती है? एक सौ सैंतालीस। और यदि आप करंट से रिलेट करेंगे तो कुछ समय पहले ही ओडिशा के कंधमाल हल्दी को जीआई टैग दिया गया है, तो ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, असम सरकार ने हाल ही में अभिनंदन योजना लॉन्च की है, तो यह योजना किससे रिलेटेड है? तो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन तो यह कि अभिनंदन योजना यह किस गवर्नमेंट ने लॉन्च की है? यह लॉन्च की है असम गवर्नमेंट ने और यह रिलेटेड है शिक्षा सब्सिडी से। और इस योजना का उद्देश्य उच्च शिक्षा के लिए यानी कि हायर एजुकेशन के लिए जो योग्य छात्र हैं उन्हें ऋण देना और ऋण में अधिकतम पचास हजार रुपये तक की सब्सिडी प्रदान करना। और इस योजना का लाभ उन छात्रों को मिलेगा जो हायर एजुकेशन के लिए एक लाख रुपए या उससे अधिक का लोन लेने के लिए आवेदन करते हैं। और बात की जा रही है असम की, जिसने कि इस योजना को लॉन्च किया है, तो असम के बारे में मैंने आप लोगों को सारे ही फैक्ट बता दिए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यह भी क्वेश्चन मैंने रिवीजन फॉर्मेट में रखा है। हाल ही में फिक्की की ने अध्यक्ष कौन बनाई गई हैं? तो यह बनाई गई हैं संगीता रेड्डी। फिक्की यानी कि Federation of Indian Chambers of Commerce and Industries, इसकी स्थापना हुई थी 1927 में और हेडक्वार्टर कहाँ स्थित है? नई दिल्ली में। यदि हम अदर ऑप्शन को डिस्कस करें तो कुछ समय पहले ही जो अनीता पाई है यह यस बैंक की सीओओ बनाई गई थी। चंद्रिमा शाह यह आईएनएसए यानी कि इंडियन नेशनल साइंस एकेडमी की पहली महिला अध्यक्ष बनी, जबकि जो देवजानी घोष हैं इन्हें नैसकॉम की पहली महिला अध्यक्ष के रूप में चुना गया। अब आप लोगों के लिए आज का सवाल है, हाल ही में किस राज्य के द्वारा जल साथी कार्यक्रम शुरू किया गया है? तो इसका जो भी आंसर है कमेंट बॉक्स में डिटेलिंग के साथ लिखिएगा। और Online Study Point की मास्टर ईयरली पीडीएफ इसके लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। आप तीन सिंपल स्टेप्स में इस पीडीएफ को प्राप्त कर सकते हैं और ये पीडीएफ आपके आगामी किसी भी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसलिए इस पीडीएफ को बिल्कुल भी मिस मत कीजिए। तो दोस्तों आई होप ये वीडियो आप लोग पसंद आया है। पसंद आया तो अपने स्टडी रिलेटेड रूप में शेयर जरूर करिएगा और Online Study Point को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आज के लिए इतना ही। Thank you so much.